Dear student, good morning. I am Jitendra Kumar Tiwari, आपका रसायन विज्ञान का शिक्षक। बच्चों, आज का टॉपिक हमारा परमाणु भार। परमाणु भार किसे कहते हैं? किसी तत्व का परमाणु भार वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि उस तत्व का एक औसत परमाणु कार्बन बारह समस्थानिक के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटे बारह भाग से कितने गुना भारी है। परमाणु भार को इंग्लिश में एटॉमिक वेट कहते हैं। इससे निष्कर्ष क्या निकलता है? किसी तत्व का परमाणु भार वह संख्या है जो ये प्रदर्शित करती है कि उस तत्व का एक औसत परमाणु कार्बन समस्थानिक के एक परमाणु के द्रव्यमान के एक बटे बारह भाग से कितने गुना अधिक है। हम ये भी कह सकते हैं तत्व का परमाणु भार बराबर तत्व के एक औसत परमाणु का द्रव्यमान बटे एक बटे बारह गुणे कार्बन बारह के एक परमाणु का द्रव्यमान। कहने का मतलब क्या हुआ कि बच्चों, तत्वों के परमाणु भार तो प्रायः भिन्नात्मक होते हैं। क्यों? क्योंकि प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व प्रायः समस्थानिकों के मिश्रण होते हैं। एग्जाम्पल ले लिया जाए, हाइड्रोजन का परमाणु भार जो एग्जैक्टली होता है one point zero zero eight, carbon का ट्वेल्व पॉइंट जीरो वन, क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फोर फाइव हो गया। तो क्या तत्वों के मानक परमाणु भार कार्बन बारह के द्वारा तत्वों की आवर्त सारणी में परमाणु भार दिए गए हैं। नेक्स्ट टॉपिक है समस्थानिकीय द्रव्यमान। इंग्लिश में आइसोटॉपिक मास कहते हैं। एक तत्व के किसी समस्थानिक का सापेक्ष द्रव्यमान उस समस्थानिक का समस्थानिकीय द्रव्यमान कहलाता है। क्लोरीन तत्व के समस्थानिक क्लोरीन पैंतीस का समस्थानिकीय द्रव्यमान कितना है? चौंतीस दशमलव नौ छः। और क्लोरीन सैंतीस का, क्योंकि क्लोरीन के दो समस्थानिक होते हैं पैंतीस और सैंतीस, क्लोरीन सैंतीस का जो समस्थानिकीय द्रव्यमान होता है वो थर्टी सिक्स यानी छत्तीस दशमलव नौ पाँच होता है। तो समस्थानिकीय द्रव्यमान एक तत्व के किसी समस्थानिक का सापेक्ष द्रव्यमान उस समस्थानिक का समस्थानिकीय द्रव्यमान कहलाता है। नेक्स्ट टॉपिक है अवोगाद्रो का नियम। अवोगाद्रो का नियम क्या कहता है? समान ताप और दाब पर गैसों के समान आयतनों में अणुओं की संख्या समान होती है। अठारह सौ ग्यारह में इटालियन भौतिक विज्ञानी अमादियो अवोगाद्रो ने ये विचार प्रस्तुत किया और बताया कि पदार्थ अणुओं से और पर अणु परमाणुओं से बने होते हैं, जिसके लिए समान ताप और दाब पर गैसों के समान आयतनों में अणुओं की संख्या समान होती है। अवोगाद्रो संख्या क्या है? कार्बन बारह समस्थानिक के ठीक बारह ग्राम में उपस्थित कार्बन बारह परमाणुओं की संख्या अवोगाद्रो संख्या, जिसे एन ए से प्रदर्शित करते हैं, कहलाती है। कार्बन बारह के ठीक बारह ग्राम में कार्बन बारह परमाणुओं की संख्या six point zero two two one three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री होती है और अवोगाद्रो नियतांक का मान भी six point zero two two one three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री प्रति मोल होता है। अणु किसे कहते हैं?
इंग्लिश में मॉलिक्यूल कहा जाता है। किसी पदार्थ के सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकते हैं तथा जिनमें उस पदार्थ के सभी गुण उपस्थित या विद्यमान होते हैं, अणु कहलाते हैं। कहने का मतलब किसी पदार्थ, तत्व या यौगिक के वो सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र या मुक्त अवस्था में रह सकते हैं, जिनमें उस पदार्थ के सभी गुण उपस्थित होते हैं, अणु कहलाते हैं। साधारणतः अणुओं का व्यास चार एंगस्ट्राम से बीस, ट्वेंटी एंगस्ट्राम के मध्य और अणुभार दो से एक हज़ार तक होता है। तथा प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट यू, लोगों से रिक्वेस्ट है इन टॉपिकों को सीरियसली लें, क्योंकि ये टॉपिक पुनः रिपीट नहीं किए जाएंगे।